ज्यादा मात्रा में चीनी खाना न सिर्फ लट लगा देता है, बलकि हमारे शरीर के लिए बहुत नुकसान दायक भी है। चीनी का सेवन बहुत सी बीमारियों को न्योता देती है, जैसे कि डाइबीटीज, ओबीसिटी, रिदह रोग और दांतों में मवाद के साथ साथ कैविटी का कारण बनती है। हाला कि इसमें भी दो राय नहीं है कि चीनी की लत कम करना आसान नहीं है, खास कर कि जब आप मिठाई के शौकीन हों। आईए आज के इस वीडियो में, देखते हैं कि रिफाइन शुगर ना खाने से हमारे शरीर को कितने सकारात्मक फायदे मिलते हैं, साथ ही वीडियो के एंड में बताया गया है कि रिफाइन शुगर की जगह आप कौन से बहतर healthy alternatives ले सकते हैं। रिफाइन शुगर ना खाने का सबसे पहला और most important benefit है कि जहां आप रिफाइन चीनी नहीं खाते हैं, वही आपकी calorie intake अपने आप कम हो जाती है। यही नहीं, इससे आपकी sugar cravings भी control हो जाती है। चीनी में बहुत calorie होती है, इसे कम करके आप आसानी से 2-3 kg वजन और कुछ इंचेस कम कर सकते हैं। इसके बाद है चीनी का सेवन बंद करने से, रिदय रोक का जोखिम कम होता है। आपको बता दे कि एक्स्ट्रा चीनी आपके दिल के लिए नुकसान दे है। यह हमारे शरी चीनी की वजह से, हमारे शरीर में इंसुलिन का स्तर बढ़ाती है। चीनी का सेवन ब्लड प्रेशर भी बढ़ाता है। चीनी ना खाने का हमारी स्किन पर भी असर होता है। इसके anti-aging प्रभाव है, जिसका मतलब है आपका चेहरा बूरहा नहीं दिखता। क्या आप जानते हैं कि जो लोग ज्यादा चीनी का यूज करते हैं, अनको 20s में ही fine lines और जुर्रियां के साथ साथ pigmentation का सामना करना पढ़ता है। चीनी की वजह से, हमारे शरीर में glycation नामक एक प्रक्रिया होती है, जिसकी वजह से collagen खत्म होने लगता है, जिसका हमारी skin पर काफी खराब अ meditation से बचा सकते हैं, इसके बाद है इसका positive असर जो हमारे liver पर पढ़ता है, liver हमारे शरीर का एक महत्वपूर्ण अंग है, यदि आपका liver ठीक से काम कर रहा है, तो आपका पूरा शरीर स्वस्त रहेगा, लेकिन चीनी का अधिक मात्रा में 7 हमें non-alcoholic fatty liver disease का शिकार बना सकती है, इसलिए refined sugar को आज से ही खाना बंद करे और अपने liver को सुरक्षा प्रदान करे, इसके बाद best benefit of leaving refined sugar है, कि ये diabetes का जोखिम कम करता है, शुगर वाले foods हमारे शरीर में fat बरहाते हैं और insulin level को प्रभावित करते हैं, insulin resistance से हमारी pancreas और liver बुरी तरह प्रभावित होते हैं, इ चीनी ना खाने से शरीर natural रूप से detox होता है, यही नहीं इसका एक बहतरीन फाइदा, ये भी है इससे आपका mood भी बहतर होगा, ये एक गलत धारणा है कि मीठा खाना हमें खुश करता है या mood अच्छा करता है, चीनी आपको एक खुशी की भावना देती है, लेकिन ये कम देर होती है, एक बार आपका शरीर इसका आदी हो जाता है, तो न सिर्फ चीनी का प्रभाव हमारे शरीर पर negative बढ़ता है, बलकि depression भी हो सकता है, आईए अब जल्दी से देखते है, refined sugar के कुछ शानदार विकल्प, सबसे पहले है dark chocolate, इसके बाद अंजीर, खजूर, किश स्टीविया, शहद, तिल गुड की चिक्की, या फिर गुड को भी परिश्कृत चीनी का एक स्वास्थे वर्धक विकल्प माना जाता है, जब कभी भी आपको मीठा खाने का मन हो, तो आप मिठाई की जगह इन चीजों को खाकर sweet craving को शान्त कर सकते हैं, इन चीजों को खान सबसे बरिया फाइदा तो यही है, कि आपके शरीर में refined sugar नहीं जाएगी, और मीठा खाने की इच्छा भी पूरी हो जाएगी, अगर आप चीनी खाना बंद करते हैं, तो समय के साथ आपकी body इस शौक से बाहर आ जाएगी, यह मुश्किल है, लिकिन आपके मानसिक स्वास् आज के इस वीडियो में बस इतना ही, आशा है, आपको यह वीडियो सहायक और जानकारी पूर्ण लगा है, थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो, मीच यू नेक्स ताइम, अंटिल देन, स्टे हैपी और हेल्थी.